नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट। हमारे देश में औद्योगिक इकाइयों में मशीनों, संवेदनशील पदार्थों की ढुलाई आदि करने वाले वाहनों के संचालन आदि को लेकर इस कदर लापरवाही बरती जाती है कि अक्सर हादसे हो जाते हैं। अभी कुछ दिनों पहले मुजफ्फरपुर के एक कारखाने में बॉयलर फटने से कई लोग मारे गए। अब गुजरात के सूरत में एक टैंकर से जहरीली गैस का रिसाव होने से छः लोगों की मौत हो गई और करीब 20 लोग गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराए गए हैं। घटना बुधवार देर रात की बताई जा रही है। पुलिस का कहना है कि जहरीली गैस से भरा एक टैंकर नाले के किनारे खड़ा करके उसका चालक कुछ अवशिष्ट बहाने का प्रयास कर रहा था कि गैस का रिसाव हो गया और वहां आसपास के इलाके में सो रहे मजदूर इसके प्रभाव में आ गए। उनमें दम घुटने से छः लोगों की मौत हो गई। अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि जिस वाहन में जहरीली गैस भरी हुई थी, उसका चालक या तो अनाड़ी था या फिर जानबूझकर उसने कोई रासायनिक कचरा चोरी छिपे बहाने की कोशिश की थी।
अगर उसने जानबूझकर कोई अनुपयोगी हो चुका रासायनिक कचरा निपटाने का प्रयास किया तो यह ना सिर्फ उस चालक बल्कि उस कारखाना मालिक का भी अपराध है। दरअसल हमारे यहाँ औद्योगिक सुरक्षा को लेकर नियम कायदे इतने ढीले ढाले हैं कि उनके तहत दोषियों को कठोर सज़ा नहीं हो पाती। फिर औद्योगिक इकाइयों के मालिक जानबूझकर भी औद्योगिक नियमों को ताक पर रखते हैं। बहुत सारे कल कारखाने सुरक्षा संबंधी नियमों की अनदेखी करते या फिर प्रशासन की मिलीभगत से उन्हें ताक पर रखने का प्रयास करते हैं। उनमें से ज़्यादातर का प्रयास होता है कि वे दिहाड़ी और अकुशल मजदूरों से काम निकालें। नियमित और प्रशिक्षित कर्मचारी रखने पर चूँकि अधिक वेतन और भत्ते खर्च करने और कानूनी बाध्यताओं का पालन करना पड़ता है, इसलिए भी वे उन्हें रखने से बचते हैं। इसका नतीजा यह होता है कि मशीनों का सही ढंग से रख रखाव और संचालन ना होने की वजह से अक्सर बड़े हादसे हो जाते हैं। सूरत में जिस टैंकर से गैस का रिसाव हुआ, उसमें भी यही बात हो सकती है। उसका चालक शायद इस बात से अनजान रहा होगा कि जो कचरा निस्तारण करने की जिम्मेदारी उसे सौंपी गई है, वह कितना खतरनाक हो सकता है।
कायदे से अनुपयोगी रसायनों का निस्तारण खुले में नहीं किया जा सकता। उन्हें बिना शोधन के नदियों या नालों में नहीं बहाया जा सकता। इसके लिए भारी जुर्माने का प्रावधान है, मगर कारखाना मालिक इस नियम का पालन करते नहीं देखे जाते। संभव है जिस टैंकर से जहरीली गैस का रिसाव हुआ, उसमें पुराना पड़ चुका रसायन भरा हो और कारखाना मालिक ने टैंकर चालक को चुपके से उसे नाले में बहाने को कह दिया हो।